इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Colonext-PD Oral Drops तीन दवाओं का कॉम्बिनेशन है और इसे बच्चों को पेट में दर्द, पेट फूलने, बेचैनी और ऐंठन को कम करने के लिए दिया जाता है। यह पेट में अत्यधिक एसिड को बेअसर करता है और पेट की गैस को आसानी से बाहर निकलने में मदद करता है। यह पेट और आंत की मांसपेशियों को आराम देकर ऐंठन से भी राहत देता है। भोजन से पहले या बाद में अपने बच्चे को Colonext-PD Oral Drops मुंह से दें। अगर इससे पेट में गड़बड़ी हो जाती है तो इसे भोजन के बाद दें। आमतौर पर इसे भोजन के बाद दिन में चार से पाँच बार दिया जाता है, लेकिन क्लिनिकल कंडीशन, वजन और आपके बच्चे की उम्र के आधार पर यह खुराक अलग अलग हो सकती है। इस दवा को अपने आप अचानक बंद न करें क्योंकि इससे लक्षण वापस आ सकते हैं या आपके बच्चे की स्थिति खराब हो सकती है। यदि आपका बच्चा सेवन के 30 मिनट के भीतर उल्टी करता है तो बच्चे को शांत कराएं और वही खुराक दोबारा दें। हालांकि अगर अगली खुराक का समय हो गया है तो डबल खुराक ना लें। आपको अपने बच्चे की सभी दवाओं के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। अगर आपको पहले कभी एलर्जी, किसी भी खाद्य उत्पादों के प्रति इंटॉलरेंट, पेट में गड़बड़ी, लिवर में खराबी, किडनी में खराबी या जन्म दोष आदि समस्या हुई है तो इसके बारे में डॉक्टर को बताएं। यह जानकारी खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समग्र इलाज की योजना बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।